हेलो अब्रीवन डिस इस जो करन एंड वेलकम बैक तो माई अनदर व्लॉग सो आज की वीडियो आपको थम्नेल और यह आप टैटल दे के मालूम चल गया होगा कि मैं किस बारे बात करने वाला हूं तो आज है मेरे पास इन दोनों के बीच में है कमडे ने ने क्या दिफेरेंस बना या और तो दोना चीज का फ्रोकीरे विडियो को देने से पहले सब्च्राइब को बटन दबाना ना बूले सब्सक्राइब का बटन दबाने के बाद इस बेल अकन को दबाकर हमारी हर वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाएं तो आईए देखते हैं करन की ये वीडियो तो चानल के न्यू वियर्स है चानल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें और कमेंटर के बताईएगा कि मेरी एक जो वीडियो है आपको जो डिटेल्स बताईए कैसी लगी तो और अब चालू करते हैं एक बर आप इसकी सिनेमेटिक वियू देख लो दोनों बैक्स की बीए सीक्स और बीए सफोर की दोनों की वियू देख लो उसके बाद सारा डिटेल्स आपको देना चालू करूँ लिए कि बीए सार तो गाइज आपने अभी सिनेमेटिक व्यू देखा होगा होप करता हूं कि आपको अच्छा लगागा सिनेमेटिक व्यू और आपको दिखाना स्टार्ट करते हैं जो मेजर डिफरेंस है दोनों में तो आप जाते हैं रियर व्यू कैमरा में तो गाइज आप देख सकते हैं य एक्चुलिए बीए सिक्समें यह सेम अना स्टाट हो गिया है सामने वाइजर जो है वह ब्लू है और टैंक के उपर में जो बौडी वह ब्लू कलर है तो दोनों में डिफरेंस है वह बीएस फ़ोर यह बीए सिक्स है सो गाइज अभी स्टार्ट करते हैं इसकी इंजन के स्पेसिफिकेशन में तो BS4 की जो PS है PS बोले तो BHP होर्सपावर इसकी BHP है 19.3 प्रोड्यूस करती है 8500 RPM में और इसकी टॉर्क है 14.7 BS4 की टॉर्क 14.7 और BS6 की इंजन की स्पेसिफिकेशन इसकी है 14.1 Nm Torque at the rate 8500 और BHP है 18.6 यह हो गई इसकी स्पेसिफिकेशन इंजन की बात करते हैं major difference in colors कलर के बात करेंगे तो यह जो blue color BS6 में है यह बहुत जारा shiny है मतलब की light blue है यह आप check out कर लो इसे camera जैसे justice कर रहा है आप इसे check out कर लो यह है light blue color और जो मेरी वाली है BS4 यह हलकी सी purplish blue color की है purplish मतलब हलकी dark है आपको दोनों की difference मालूम चल रही होगी यह BS4 और यह BS6 दोनों में difference है color में यह light है वो dark है उसके बाद एक changes किया कंप्री ने की इसकी alloys जो है वो है blue color same as a body जैसे body में जो blue color है same इसके alloy के color भी है front वाले alloy और rear वाले alloy blue है और मेरी वाली जो BS4 है इसके alloy है black color दोनों black है एक और चीज कंप्री ने की है इसमें कि जो BS6 की जो seat height है rear वाली वो हलकी सी down कर दिये ताकि जो pillion है उसको comfort मिले और मेरी BS4 की बात करेंगे तो आपको देखके मालूम चल रहा होगा कि इसकी seat height जो rear वाली बहुत जादा height पे है और seat भी इसका बहुत सफ है तो इसमें seat की changes भी की है इसकी सीफ जो है BS6 की जोड़ी सॉफ्ट है और इसकी height भी जो है थोड़ी सी कम कर दिये as comparison to BS4 आपको यहां से मालूम चल रहा हुआ कि दोनों की seat height में थोड़ी सी difference है आप justice कर लो से अब बात करते हैं दोनों की ABS की तो मेरी बाइक है 2090 अनुफेक्चर और परचेश है 220 और यह वली रिसेंट की बाइक है माने दो दिन पहले परचीस किया है में फ्रेंड ने और ABS की बात करें थी दोनों में करें तो BS4 जो है इसकी टॉप एंड 159 km per hour बहुत ही क्विक है दोनों में वी वी यह है वेरिवल वाल एक्ट्वेशन वाल दोनों में लगा हुआ है तोनों के head में कुछ चेंजेज नहीं किया और BS4 जो है क्विक है थोड़ी सी पावर डेलिवरी में और टॉप एंड में 159-160 तक जाती है और यह जाती है 155-154 में इसकी लिमिटर कर दिये कंप्री ने क्योंकि बहुत सरे इसके इंजन में चेंजेज किया है लगा दिया है इंजन को बहुत जाद दवाब दे दिये कंप्री ने इसलिए यह पावर उतना प्रोड्यूस नहीं कर सक रही है और इसकी टॉप एंड भी मार्क खा गई है बस BS6 की इंजन में यह दिक्कत सकता हूं तो मैं एक इसकी टॉप जो है इंजन की टॉप स्पीड यह होती है इंजन की मतलब रोड टेस्ट नहीं करना डायनो टेस्टि से कहते है ठीक कर्ने वाला ओं यह आपको नेक्वीडियो में दिखने मिलें जिने कुछ पता नहीं है और बाइक उठा की वीडियो बना रहे हैं कुछ लोग कहते हैं कि BS4 में O2 Sensor नहीं है और BS6 में O2 Sensor है मैं आपको एक चीज बता दूं कि बीना Fuel Injector Injector जिस बाइक में होती है उसमें O2 Sensor हो गही 100% क्योंकि बीना O2 Sensor का Fuel Injector आपका वर्खी नहीं करेगा में O2 Sensor होता है जो ECU से Injector को सिगनल भेशता है कि आपको कितना Fuel Spray करना है कितना Gas निकल रही है कुछ बेवकूफों ना जाने कुछ भी वीडियो बना दिये कि BS4 में O2 Sensor नहीं है और B16 में दिया है आपको मैं आपको दिखाता हूं यह BS6 इसकी exhaust में देखो आपको यहां पर इसकी एडरस में आपको यहांपे O2 Sensor दिख रहा होगा है यह रहा इसका O2 Sensor और BS4 में आप को Head में नहीं दिखने मिलेगा आपको यहां पर देखो यह यहां पे आपको इसका auto sensor नहीं दिख रहा तो मैं दिखाता हूँ यहां पे कहां पे लगा हूऊ यह BS4 तो आपको मैं Zoom करके दिखाता हूँ यह जो header लगी हुए ब्लॉक में आपको यहां पे एक sensor दिख रहा होगा यह यह वाली यह sensor दिख रही है यह यह आपको यह दिख रहोगा किसी ने वीडियो में दिखाए नहीं यहाँ पेक है यहाँ पीसे लगा दिया है और इसके साथ में यहाँ लगा दिया चीज आपको दिखानी थी कि बीने ओटू सेंसर के इंजेक्टर कामी नहीं करते हैं, पता हम ने किसम ने वीडियो बनाई है कि इसमें Auto Sensor नहीं है, यह Changes है, वो Changes है BS6 में कंप्री ने दे दी है radial tire दोनों front वाले और rear वाले दोनों है radial tire और मेरी वाली जो BS4 है इसमें है plane tire plane मतलब की normal tires है इसमें और BS6 की tire की size आपको बताता हूँ मैं यह है MRF की revs RE VZ Yamaha revs और tire की size है 140 70 R17 आप यह देख सकते हो 140 17 R17 radial tire है MRF revs यह BS6 में company radial tire दे दी है और मेरी bike में भी MRF की tire है genuine और यह है Nailo grip zapper Nailo grip zapper plane tire है यह radial tire नहीं है इसकी specification भी same है 140 17 140 70 17 इसकी size है same front वाली की भी बात करेंगे तो वही same चीज़ है MRF की BS4 में 187 MSIN 52P यह normal tires है BS4 में और BS6 की बात करें तो इसमें भी front में जो tire है वो BS4 की तरह same है इसमें radial tire शायद कमने नहीं दिया है क्योंकि यहां पर लिखा हुआ है 180 17 MC 52P front में आपको radial tire नहीं मिलती BS6 में और BS4 में भी हलाकि दोनों की tire जो है वो tubeless tire है अब बात करते हैं कि BS6 में इसमें कमपनी ने डूल हॉन देना स्टार्ट कर दिया है जैसे कि आप देख सकते हैं handle के जस्ट नीचे एक हॉन है genuine और एक और नीचे में है रेडिटर के पास में तो कमपनी ने BS6 में डूल हॉन दिया है by default आपको बजा कर दिखा देता हूं BS6 में डूल हॉन है और BS4 में सिंगल हॉन है और मैंने तो एक्चुली दोनों हॉन चेंज किया था तो मैंने भी BS6 को देखकर ही डूल हॉन इंस्टॉल किया था मैंने इस उपर वीडियो बनाई हुई है मेरे भी डूल सोरन है आपको अवास वाज देता हूं मैंने अलग से इंस्टॉल किया था न्यू पर्चेस करके इसकी वीडियो बनाई ही मेरे चैलने आप जागा शेक कर लो वहां पर कैसे इंस्टॉल किया था क्या का चीज लगा था इस पर और अब में बात करते हैं कि इसकी ग्राफिक्स की कलर चेंज किया है कंपनी ने तो ग्राफिक्स भी चेंज किया है तो इसकी ग्राफिक्स भी अच्छा लगता है मतलब कि जो यामा की R3, R6, R1 से पुरा इंस्पैर वगर के इन्होंने न्यू वाली मॉडल की जो ग्राफिक्स है वो तियार की है यामा ने तो राइट सेट की पैनल देख लो आप R5 को चीज तरह से लिखी हुई है यामा नीचे लखा हुआ है और मेरी वाली जो BS4 है इसकी यामा नीचे लिखी है ब्लैक कलर में और साइड में यहां पर आरन फाइड बड़ा सा ABS के साथ फ्रेंट वाले मैंने खुद अपने से मोडिफाइ किया है चेंजेस है इसमें यह भी मैंने खुद बनाया तो यह ही है मेजर डिफरेंस इसमें आपको आरन फाइड वजन थी कि बेसिक्स में आपको लेफ साइड में जो स्टैंड है आपको स्टैंड लगने के बाद में बाइक आपकी स्टैंड नहीं होगी एक सेफटी वीचर दिया है कि अगर आपकी स्टैंड लगी हुई है आप जितना मर्जी सेल्फ मार लो कुछ भी कर लो आपकी बाइक स्टैंड नहीं होने वाली है यह सेफटी मुझे बहुत अच्छी लगी इसमें जो कि बेस फोर में मुझे नहीं देखने मिलता स्टैंड में यहां पर कोई भी सेंसर नहीं लगा हुआ है कि आप बाइक स्टैंड करो कुछ वर्क पड़ता नहीं इसे तो यह सेफटी बेस वर्म नहीं मिलती है यह बेसिक्स मिलती है कि साइट स्टैंड में सेंसर लगा हुआ है आप यहां देख लो यह रहा सेंसर अंदर से जो घाइस होप करता हूं कि आपको यह मेरी डिटेइल वाली विडियो अच्छी लगी होगी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना बुले कि अगर कुछ छूट गया होगा मुझे गलती से तो आप कमेंट मुझे बता दीजिए कि यह इसी दिफ्रेंस है तो होप करता हूँ कि आप कोई वीडियो अच्छी लगी होगी मिलते हैं आपसे ऐसी कोई और वीडियो आपको सो तिल ना साइनिंग अफ टेक केर और बाय बाय जाए